हेलो एवरीवन, हमारा कॉन्टेस्ट स्टार्ट हो चुका है और ये हमारा पहला क्वेश्चन है Passing Marks। ठीक है। अब इस क्वेश्चन में हमको क्या करना है, हमें कुछ एन स्टूडेंट्स दे रखे हैं, ठीक है। हमें कुछ एन स्टूडेंट्स दे रखे हैं क्लास में जिनके हमको नंबर दे रखे हैं और कितने बच्चे पास हैं, कितने बच्चे पास हैं। तो पहले टेस्ट केस में मुझे क्या लिखना है, अ, पहले मतलब पहले तो हम अपना टेस्ट केस को हैंडल कर लेते हैं फटाफट से। मैं अपने सारे जितने मुझे चाहिए, जो जो वैल्यूज़ मेरे को मिल रही है इनपुट में, वो मैं पहले ये ले लूँगा। यहाँ पे एन का मतलब है <clears throat> number of students, N means number of students, ठीक है। एन का मतलब है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, एक्स का मतलब है number of students passed in the class, number of students passed in the class, ठीक है। फिर उन्होंने क्या कह रखा है, एक अरे दे रखा है हमको, एक अरे दे रखा है, एक अरे दे रखा है जिसमें हम, जिसमें हमें उन्होंने नंबर दे रखे हैं हर एक बच्चे के, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है आंसर में, हमको ये निकालना है कि मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू क्या है पासिंग की, पास होने के लिए मैक्सिमम नंबर कितने चाहिए, पास होने के लिए मैक्सिमम नंबर कितने चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे इस क्वेश्चन में हमें जैसे जितने भी दे रखे हैं वैल्यूज़, एक बार मैं तुमको टेस्ट केस करके दिखाता हूँ। दो बच्चे हैं क्लास में और हमारा यहाँ पे दो ही बच्चे, दो बच्चे पास भी हैं, दो बच्चे पास भी हैं, ठीक है। उनके इंडिविजुअल नंबर दे रखे हैं दो बच्चों के, पहले बच्चे के नंबर आए पाँच, दूसरे बच्चे के आए वन, ठीक है। तो ये जो नंबर है, अब दोनों पास है, पाँच वाला भी पास है, एक वाला भी पास है, तो मतलब ज़ीरो से जिन जिनके ज़ीरो से ज़्यादा है वो पास है, तो ज़ीरो आंसर आ गया। सेकेंड टेस्ट केस में चार बच्चे हैं क्लास में जिसमें से सिर्फ एक पास हुआ, और चार बच्चे हैं एक पास हुआ, उनके नंबर है, चार बच्चों के नंबर है five one seven four, right. अब जो ये पास हुआ है ऑब्वियसली जिसके सबसे ज़्यादा आए होंगे वही पास हुआ होगा ना, जिसके सबसे ज़्यादा है वही पास हुआ होगा। तो ये सेवन वाला मेरे को पता है पास हो गया होगा, बाकी सारे फेल हैं, बाकी सारे फेल हैं। तो इन्होंने क्या कर रखा है, अगर मैं सेवन में से वन माइनस कर दूँ तो मतलब ये मेरे पासिंग, पासिंग क्राइटेरिया बना सकता हूँ मैं उसको। पासिंग क्राइटेरिया मतलब जिन जिनके छः से कम है, जिनके छः से ज़्यादा है वो पास हैं, जिनके छः से कम है वो फेल हो गए। अगर इसको हम सॉर्ट कर दें, इसको मैं ऐसे लिख दूँ वन फोर फाइव सेवन, ठीक है, एक ही बच्चा पास है तो ऑब्वियसली, ऑब्वियसली जो मेरा जिसके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे वही पास हुआ होगा ना। तो हम जितनी भी वैल्यूज़ हमको इनपुट में मिल रही होगी ना, हम उसे सबसे पहले क्या करेंगे, सॉर्ट कर देंगे, उसे हम कर देंगे सॉर्ट। सबसे पहला स्टेप हमारा ये होगा, ठीक है। एक और टेस्ट केस लेते हैं, फोर थ्री, चार बच्चे हैं जिसमें से तीन पास हैं, वैल्यूज़ है पंद्रह, पंद्रह, सत्रह, सत्तर है, सॉरी सेवेंटी है, इसको मैं हटाता हूँ ऐसे, सेवेंटी है, सेवेंटी, हंड्रेड, थर्टी वन। इसको सॉर्ट करूँ, फिफ्टीन, थर्टी वन, सेवेंटी, हंड्रेड। तो तीन बच्चे पास हैं, तो पहला ये पास हो गया, सेकंड पास हो गया, थर्ड पास हो गया, ये फेल हो गया। तो मतलब जो मिनिमम, मिनिमम Passing Marks हो गए हमारे thirty one minus one is equal to thirty, ठीक है। तो मेरा थर्टी आंसर हो गया होगा यहाँ पे, देखो थर्टी आंसर है, थर्टी आंसर है राइट, पिछले वाले में सिक्स जीरो। तो I think logic समझ में आ गया होगा, लॉजिक समझ में आ गया होगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सॉर्ट इनबिल्ट फंक्शन जो है मेरा उसमें यहाँ पे, अ, स्टार्टिंग और एंडिंग दे दूंगा, ठीक है। और बस तुम्हें अब अपना आंसर को सी आउट कर देना, आखिरी से, आखिरी से करना है ना। यहाँ पे पासिंग स्टूडेंट्स दे रखे हैं तो एन माइनस एक्स और जो भी वैल्यू होगी उसमें से माइनस वन, दैट्स इट, खत्म। This is my answer. हम क्या करें, हम मैं आखिरी से करना था ना, तीन स्टूडेंट पास है तो वन टू थ्री, एन क्या है, एन चार है, चार माइनस तीन कितना हो गया, चार माइनस तीन वन हो गया। अब वन जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होता है ना, इंडेक्सिंग कैसे होती है, ये जीरो इंडेक्स है, ये मेरा वन इंडेक्स है, ये मेरा टू इंडेक्स है, ये मेरा थ्री इंडेक्स है, राइट। तो मैं चार माइनस तीन जब करूँगा, एन माइनस एक्स जब करूँगा तो मेरा वन मिल जाएगा। तो जो फर्स्ट, फर्स्ट मतलब इस साइड से जो तीसरा बच्चा है वो है थर्टी वन, तो थर्टी वन माइनस वन कर दिया, थर्टी आ गया ना। तो वही तो करा मैंने, यही तो करा। एक बार रन करके दिखाता हूँ तुम लोग को, एक बार रन कर लेते हैं इसको फटाफट से। जीरो सिक्स थर्टी आ रहा है, एक बार सबमिट करके भी दिखा देता हूँ। हमने ये क्वेश्चन सक्सेसफुली सॉल्व कर दिया, ठीक है। I hope logic समझ में आया होगा। बस दो लाइन का कोड था, अगर देखा जाए, ये तो हमने इनपुट लिया है, दो लाइन का कोड था बस, ठीक है। Thank you everyone.